C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छह की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। उत्तरमाला। पृष्ठ 320। प्रश्नावली पाँच दशमलव एक। एक, गलत तरीके से देखने पर अधिक त्रुटियों की संभावना है। दो, सही माप संभव होगा। तीन, हाँ, क्योंकि सी ए और बी के बीच में है। चार, बी ए और सी के बीच में है। पाँच, डी रेखाखंड ए जी का मध्य बिंदु है, क्योंकि ए डी बराबर डी जी बराबर तीन इकाई। छः, ए बी बराबर बी सी और बी सी बराबर सी डी, इसलिए ए बी बराबर सी डी। सात, किसी त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं की लंबाई का योग उसकी तीसरी भुजा की लंबाई से कभी भी कम नहीं हो सकती है। प्रश्नावली पाँच दशमलव दो। एक ए एक बटा दो, बी एक बटा चार, सी एक बटा चार, डी तीन बटा चार, ई तीन बटा चार, एफ तीन बटा चार। दो ए छः, बी आठ, सी आठ, डी दो। तीन एक, पश्चिम, बी पश्चिम, सी उत्तर, डी दक्षिण। डी के उत्तर में इससे कोई अंतर नहीं पड़ता है कि हम घड़ी की दिशा में या घड़ी की विपरीत दिशा में घूर्णन करें, क्योंकि एक पूरा घूर्णन हमें प्रारंभिक स्थिति में ले आएगा। चार ए तीन बटा चार, बी तीन बटा चार, सी एक बटा दो। पाँच ए एक, बी दो, सी दो, डी एक, ई तीन, एफ दो। छः ए एक, बी तीन, सी चार, डी दो, घड़ी की दिशा में या घड़ी की विपरीत दिशा में। सात ए नौ, बी दो, सी सात, डी सात। हम केवल घड़ी की दिशा का ही विचार करेंगे। पृष्ठ तीन सौ इक्कीस। प्रश्नावली पाँच दशमलव तीन। एक ए सी, दो डी, तीन ए, चार ई, पाँच बी। दो, न्यून कोण ए और एफ, Adhik kon बी, Samkon सी, Rijukon ई, Prativarti kon डी। प्रश्नावली पाँच दशमलव चार। एक, एक नब्बे डिग्री, दो एक सौ अस्सी डिग्री। दो ए सत्य, बी असत्य, सी सत्य, डी सत्य, ई सत्य। तीन ए न्यून कोण तेईस डिग्री नवासी डिग्री, बी Adhik kon इक्यानवे डिग्री एक सौ उनासी डिग्री।
सात, ए न्यून कोण, बी Adhik kon, यदि कोण 180 डिग्री से कम है। सी Rijukon, डी Nyun kon, ई Adhik kon. नौ, नब्बे डिग्री, तीस डिग्री, एक सौ अस्सी डिग्री। दस, आवर्धन शीशे से देखने पर कोण के माप में कोई अंतर नहीं आता। प्रश्नावली पाँच दशमलव पाँच। एक, ए और सी। दो, नब्बे डिग्री। तीन, एक तीस डिग्री, साठ डिग्री, नब्बे डिग्री सेट स्क्वायर है तथा दूसरा पैंतालीस डिग्री पैंतालीस डिग्री, नब्बे डिग्री सेट स्क्वायर है। नब्बे डिग्री अंश का कोण अर्थात Samkon उसमें सार्व है। चार, ए हाँ, बी हाँ, सी रेखाखंड B H D F, D सभी सत्य हैं। प्रश्नावली पाँच दशमलव छः। एक, ए विषमबाहु त्रिभुज, बी विषमबाहु त्रिभुज, सी समबाहु त्रिभुज, डी Samkon त्रिभुज, ई समद्विबाहु Samkon त्रिभुज, एफ Nyun kon त्रिभुज। दो, एक ई, दो जी, तीन ए, चार एफ, पाँच डी, छः सी, सात बी। तीन, एक Nyun kon और समद्विबाहु त्रिभुज, बी Samkon और विषमबाहु, सी Adhik kon और समद्विबाहु, डी Samkon और समद्विबाहु, ई समबाहु और Nyun kon, एफ Adhik kon और विषमबाहु। चार, बी यह संभव नहीं है। ध्यान रखिए, त्रिभुज की दो भुजाओं की लंबाई का योग तीसरी भुजा की लंबाई से अधिक होता है। प्रश्नावली पाँच दशमलव सात। एक, ए सत्य, बी सत्य, सी सत्य, डी सत्य, ई असत्य, एफ असत्य। पृष्ठ तीन सौ बाईस। दो, ए जब आयत की सभी भुजाएँ समान होती हैं वह एक वर्ग बन जाता है। बी जब समांतर चतुर्भुज का प्रत्येक कोण एक Samkon होता है वह एक आयत बन जाता है। सी जब सम चतुर्भुज का प्रत्येक कोण Samkon होता है वह एक वर्ग बन जाता है। डी ये सभी चार भुजाओं वाले Bahubhuj हैं। ई वर्ग की सम्मुख भुजाएँ समांतर होती हैं इसलिए यह समांतर चतुर्भुज है। तीन, वर्ग एक सम चतुर्भुज है। प्रश्नावली पाँच दशमलव आठ। एक, ए बंद आकृति नहीं है इसलिए वह Bahubhuj नहीं है। बी एक छह भुजाओं वाला Bahubhuj है। सी और डी Bahubhuj नहीं हैं क्योंकि ये रेखाखंडों से नहीं बने हैं।
दो ए Chaturbhuj, बी त्रिभुज, सी पंचभुज यानी पाँच भुजाओं वाला, डी अष्टभुज। प्रश्नावली पाँच दशमलव नौ। एक ए दो बी चार सी पाँच डी तीन ई एक। दो ए बी और सी घनाभ हैं, डी एक बेलन है, ई एक गोला है। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.